है सन उन्नीस सौ बासठ की देश की आज़ादी के महज पंद्रह साल बाद, जब देश बहुत सी समस्याओं से जूझ रहा था, तब विक्रम साराभाई नेहरू जी के पास पहुँचते हैं और एक प्रस्ताव रखते हैं कि हमें अपना खुद का एक स्पेस प्रोग्राम लॉन्च करना चाहिए। नेहरू जी शॉक्ड रह जाते हैं, ऑब्वियस सी बात होना भी है। आपके घर में सब खाने के लिए परेशान है और आप कह दो कि मैं एक बाइक लूँगा तो सब आपको उसी नज़रों से देखेंगे। बट जब आप ये बताओगे कि इस बाइक से मैं फ्लिपकार्ट, जोमेटो की डिलीवरी करूँगा और वहाँ से कुछ पैसे कमा के लाऊँगा ताकि सब लोग खा पी सकें, तो शायद सबका दृष्टिकोण कुछ बदलेगा। एग्जैक्टली वही हुआ। साराभाई ने कहा बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, देश बहुत सारी समस्याओं से जूझ रहा है, चाहे वो गरीबी हो, भुखमरी हो, या हमारे पड़ोसी देशों की जो स्थिति है हमको लेकर के, इंडिया और चाइना जिस तरह से परेशान कर रहे हैं, इन सबका एक सोल्यूशन है हमारा स्पेस प्रोग्राम। सोचिए अगर हमारे देश के किसान को इस बारे में सही जानकारी मिल जाए कि बारिश इस वर्ष कितनी होने वाली है और कब होने वाली है, ताकि वो सही समय अपनी फसलों को उगा सके और काट सके, तो सोचिए उत्पादन बढ़ेगा तो कहीं ना कहीं भुखमरी की समस्या हल होगी। स्पेस प्रोग्राम में हम बहुत सी चीजें इंक्लूड करेंगे, जैसे कि एक अपना खुद का टेलीविजन प्रसारण होगा हमारा, हमारे सेना के पास अपने खुद के सैटेलाइट्स होंगे, हमारा खुद का एक मौसम विभाग के पास सैटेलाइट होगा जिसकी सहायता से हम कितने रोजगार उत्पन्न कर सकते हैं। हम सेना पे जो तनाव बढ़ रहा है सैन्य सैटेलाइट्स की मदद से उन पर नजर रख सकते हैं कि चाइना क्या कर रहा है बॉर्डर पर, कितनी समस्याएँ हम एक स्पेस प्रोग्राम से दूर कर सकते हैं। नेहरू जी को लगा शायद बात में कुछ दम है, इतने बड़े साइंटिस्ट थे, बहुत महान वैज्ञानिक थे, तो उनका ठीक है मैं मौका देता हूं आपको, कुछ करके दिखाइए, तो फिर आगे सोचेंगे इसके बारे में, और पहले प्रूव करिए कि हाँ हमारे अंदर वो पावर है कि हम स्पेस में अमेरिका, रशिया जैसे देशों से लड़ाई कर सकते हैं, कॉम्पीट कर सकते हैं, उनके साथ कदम से कदम मिलाकर चल सकते हैं। और आज हम ये कर रहे हैं। आपको पता है इंडिया में जो सैटेलाइट लॉन्च करने का कॉस्ट है वो बाकी सभी देशों की तुलना में बहुत कम है। रशिया तक अपना सैटेलाइट आज इंडिया को देता लॉन्च करने के लिए कि भाई हमारा तो खर्चा बहुत आ रहा है, एक काम करो तुम लॉन्च कर दो, हमारा सक्सेस रेट भी हमारा बहुत ज़्यादा है। हम सक्सेसफुली सैटेलाइट्स को लॉन्च करने में, हमारे जो लॉन्च व्हीकल्स इतने अच्छे डिज़ाइन किए गए, बनाए गए हैं, या बहुत अच्छे तरीके से सक्सेसफुली सैटेलाइट्स को लॉन्च कर सकते हैं हम लोग।
और इसके पीछे उस विजन, लोग कहते हैं ना कि बहुत लोगों का हाथ है, बहुत लोगों का हाथ है, लेकिन एक विजन जो होता है ना, ये करना है वो बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, पता है आपको। देश का जो पहला रॉकेट था वो इस तरह से साइकिल पर रख करके ले गया, ले जाया गया था। बजट कम था तो सैटेलाइट को ले जाने के लिए कोई बहुत व्यवस्था की जरूरत नहीं होती सैटेलाइट कह रहा रॉकेट को, तो बस उसको पहुंचाना ही तो लॉन्च साइट तक, चलो ले चलते हैं, है ना। तो इस तरह से ले जाया गया था। और आज तो हमारे पास इतना बजट हो गया है इसरो के पास कि हम ठीक ठाक तरीके से सैटेलाइट्स को पहुंचा देते हैं लॉन्च स्टेशन तक, बाकी तो आगे की बात तो अपनी जगह है। इससे पहले भी भारत स्पेस में जा चुका है। हालांकि पहला जो भारत ने अपना सैटेलाइट लॉन्च किया था आर्यभट्ट, उसको उसने रशिया की हेल्प से लॉन्च करवाया था पहला सैटेलाइट। लेकिन आज भारत खुद रशिया का सैटेलाइट लॉन्च कर रहा है। इससे पहले हम जब सैटेलाइट तो खैर हमारे अर्थ में ही ऑर्बिट करते हैं, लेकिन अर्थ से बाहर निकलना, जैसे कि मून तक पहुंचना, तो इसके पहले भी हम लोग मून पर एक बार पहुंच चुके हैं। लेकिन एक फर्क था कि chandrayaan 1 जो हमने भेजा था, जो मून पर गया था, वो मून पर उतरा नहीं था। उसका काम केवल मून पर एक ऑर्बिटर को भेजना था। जैसे सैटेलाइट, जैसे चंद्रमा हमारा चक्कर लगा रहा है ना, वैसे ही ऑर्बिटर जो है ये एक सैटेलाइट चंद्रमा का था, जो कि चंद्रमा का सैटेलाइट था, सैटेलाइट का सैटेलाइट था, ठीक है। उसका चक्कर लगा रहा था, वहां से उसकी इमेजेस ले रहा था और बहुत से सेंसर्स लगे हुए जिसके सहायता से वहां से डेटा भेज रहा था। chandrayaan के अलावा हम लोगों ने मंगलयान भी भेजा। जितने बजट में मूवीज बनाते हैं ना हॉलीवुड वाले, उतने बजट में हम मंगलयान भेज देते हैं, आपको पता है। सबसे पहले हमने भेजा मंगलयान, ठीक, उतने बजट में जितने बजट में मूवीज बनती हैं। अपने बॉलीवुड की अभी बनी थी ना, ये कौन सी बनी थी, ऐसी तैसी कर रखे हैं आदि पुरुष, है ना, उतने बजट में ये पहुंच गया था मंगल ग्रह पे। उतने बजट पे हमारा chandrayaan 3 पहुंच जाएगा, डेफिनेटली 100% सक्सेसफुली वहां पर जाकर लैंड करेगा, उतने ही बजट जितने बजट की मूवी बन रही है। ये हमारी स्पेस एजेंसी, ये इसरो का अचीवमेंट है। नासा वासा नहीं टिक रहे हैं इस मामले में, जो हम इतने सस्ते में, इतना बजट में इतना काम कर जा रहे हैं, इतना सक्सेसफुली कर रहे हैं। फेल, फेलियर रेट बहुत कम है, ठीक है। और जब हम लोगों ने मंगलयान भेजा ना, तो ये कार्टून पब्लिश हुआ न्यूयॉर्क टाइम्स में। देख रहे हैं कार्टून में क्या है, ये एलाइट स्पेस क्लब है। यहाँ पर वो सब मेंबर्स हैं, अमेरिका, रशिया, चाइना, जापान जैसे लोग अंदर बैठे हुए हैं सूट बूट पहन के, और इंडिया के गरीब लोग आकर के दरवाजा खटखटा रहे हैं कि भैया हमको भी स्पेस क्लब में आना है, हम भी स्पेस में आएंगे। ये कार्टून बनाकर लोगों ने मजाक उड़ाया था इंडिया का कि ये जाएंगे मंगलयान लेकर मंगल ग्रह पे।
लेकिन वो सक्सेसफुल हुआ, वहाँ तक पहुँचा, अपना काम कर रहा, ठीक है। ये स्थिति थी और आज स्थिति बदल गई। हालाँकि इसके बाद उन्होंने माफी मांगी, लेकिन आज इसी न्यूयॉर्क टाइम्स के आर्टिकल्स पढ़िए तो आपको अलग चीजें देखने को मिलती हैं। ये स्थिति नहीं रह गई है, ठीक है। अब chandrayaan 1 में क्या था, हम लोगों ने एक ऑर्बिटर भेजा जो उसके चक्कर लगा रहा चंद्रमा का, ठीक है। chandrayaan 2 जो हमारा मिशन था 2019 में शायद था, जिसमें हम लोग चंद्रमा पर अपना एक लैंडर भेज रहे थे जिसका नाम विक्रम लैंडर है, वो विक्रम साराभाई के नाम पर ही रखा गया है। और साथ में उसके एक रोवर था। रोवर मतलब होता है, हिंदी में बोलते हैं ना घुमक्कड़, रोवर का मतलब होता है, मतलब एक छोटा सा रोबोट है जिसमें सेंसर्स और कैमरे वगैरह, कौन कौन सेंसर भी बताऊंगा मैं आपको, सेंसर्स और कैमरे वगैरह लगे हुए हैं जो कि मून की सतह को, उसके एटमॉस्फेयर को एनालिसिस करेगा, है ना। और साथ ही साथ एक ऑर्बिटर भी भेजा गया था, ये मैं बता रहा हूं chandrayaan 2 की, ठीक है। chandrayaan 3 chandrayaan 2 के फेलियर के कारण ही भेजा जा रहा है, वो सक्सेसफुल होता है इसको ना भेजा जाता। मैं फेलियर का रीजन बताऊंगा आपको, साइंटिफिक रीजन बताऊं क्यों फेलियर हुआ, क्या क्या रीजन है, ठीक है, क्या क्या चीजें वहां पे आई होंगी, क्या क्या समस्याएं आई होंगी, ठीक है, उसी को सुधार करके फिर इसको बना करके इसको chandrayaan 3 को भेजा गया, ठीक है। तो chandrayaan 2 जो भेजा गया था उसमें तीन चीजें थी, तीन मॉड्यूल्स थे। एक रोवर था जो कि चंद्रमा की सतह पर टहलेगा, घूम घूम के लैंडिंग साइट निरीक्षण करेगा। एक लैंडर था जो कि अपनी जगह पर रहेगा, कुछ सेंसर्स उसमें भी थे, ठीक है, वो भी निरीक्षण करेगा, वो अपनी जगह पर रहेगा, रोवर से कांटेक्ट करेगा। लैंडर क्या था, लैंडर एक समझ लो कि, अ, एक बॉक्स, सिंपल शब्दों में कहें, जिसके अंदर रोवर है, रोवर उससे निकलेगा और टहलेगा। रोवर लैंडर से कांटेक्ट करेगा कि भैया ये ये चीजें यहां पर हैं, अपना डेटा भेजेगा, और लैंडर पृथ्वी पर कम्युनिकेट करेगा इनके कम्युनिकेशन सेंटर से, है ना। कुल मिला के, अ, जो लैंडर है जो वहां पे लैंड करेगा वो रोवर और पृथ्वी के बीच में कनेक्शन बना करके रखेगा, है ना। उसके लिए और जुगाड़ किए बताता हूं आपको मैं, ठीक है। और एक ऑर्बिटर था जो चंद्रमा के चारों ओर घूमेगा। तो ऑर्बिटर जो था वो chandrayaan 2 का, वो तो सक्सेसफुल हो गया, उसमें कोई दिक्कत नहीं आई। ऑर्बिटर जो है की हो गए हो, अच्छा मैंने गलत बटन दबा दिया, कोई बात नहीं, वापस से दबा देते हैं बटन, ठीक है। तो जो ऑर्बिटर था भाई साहब, हाँ हो गया। तो चंद्रमा के पास जो ऑर्बिटर था वो तो घूम रहा है चंद्रमा के चारों ओर, है ना, लेकिन लैंडर जब इससे अलग हो गया, यहां लैंड करने गया तो वो क्रैश हो गया था, है ना। इसकी हार्ड लैंडिंग, सॉफ्ट लैंडिंग नहीं हो पाई थी। अभी सॉफ्ट लैंडिंग होती क्या है ना, च-, chandrayaan 3 का पर्पस क्या है, सॉफ्ट लैंडिंग करना, ये इसका बहुत बड़ा चैलेंज है चंद्रमा के सरफेस पे। अभी तक मात्र 3 देश, अमेरिका, रशिया और चाइना, केवल यही 3 देश चांद की सतह पे सॉफ्ट लैंडिंग कर पाए हैं।
चौथा इंडिया होने वाला है। लेकिन एक ट्विस्ट है जिसमें इंडिया पहले होने वाला है, बताता हूं मैं आपको, ठीक है। ये तीन देश हैं और इंडिया चौथा देश बनेगा जो चंद्रमा की सतह पे सॉफ्ट लैंडिंग करेगा, ठीक है। अच्छा, चंद्रमा की सतह पे सॉफ्ट लैंडिंग करना थोड़ा मुश्किल है। मा-, मार्स पे, मंगल ग्रह पे आसान है, वहां सॉफ्ट लैंडिंग हो जाती है, लेकिन चांद पे बहुत मुश्किल है। पता है क्यों? वहां वायुमंडल नहीं है। जिसे आपको अभी ऊपर मान लो जहाज से आप कूद जाओ और आपको जमीन पे इस तरह से उतरना हो कि आपको कोई चोट ना लगे, सॉफ्ट लैंडिंग कर लो, क्या करोगे बताओ? तुमको अक्सर जहाज से कूद जाए और पृथ्वी पे चोट भी ना लगे तो सर पैराशूट यूज करते हैं, इसीलिए हम लोग, है ना। क्यों यूज कर पाते हैं? क्योंकि यार वायुमंडल आसपास है, जो वायु है वो पैराशूट का, जब पैराशूट भरती है तो विरोध करती है हमारी गति का, तो हमारी गति नीचे आते आते इतनी बढ़ती नहीं है बल्कि स्लो हो जाती है, जिसकी वजह से हम आराम से सॉफ्ट लैंडिंग कर पाते हैं और हमें चोट नहीं लगती है। बात समझ में आई? लेकिन चंद्रमा पर समस्या ये है कि वहां पे एटमॉस्फेयर ही नहीं है, वहां पैराशूट काम ही नहीं करेगा, पैराशूट की टेक्नोलॉजी वहां काम नहीं करेगी, ठीक है। अब सोचो तुम्हारा पैराशूट ना हो और तुम प्लेन से कूद जाओ, तो सॉफ्ट लैंडिंग करनी है तुमको, ठीक है, हो जाएगा ना मुश्किल। और साथ में ये भी कह दे कि अब जमीन पे जो है तुम कुछ बिछा नहीं सकते, गद्दे वद्दे पानी वानी बालू व्यवस्था नहीं होगी कुछ, है ना, तुम्हें डायरेक्ट जमीन पे कूदना है, कैसे करोगे बताओ? सोचो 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 सोचो, डायरेक्ट चंद्रमा से कूद रहे हैं जमीन पे, सॉरी जहाज से कूद रहे हैं जमीन पे, वायुमंडल नहीं है, पैराशूट यूज नहीं कर सकते, क्या करेंगे बताइए? क्या कर सकते हैं हम लोग? हमको आयरन मैन का सूट चाहिए होगा, नहीं सूट पहनेंगे उसके बाद ऐसे उसमें से निकलता है ना वो प्रोपल्शन, ठीक है। देखा आयरन मैन को कैसे जाकर लैंड करता है जमीन पे, ऐसे उड़ते हुए आता है, प्यार से ऐसे बैठ जाता है। वही टेक्नोलॉजी हमें लगानी पड़ेगी, है ना, या तो आयरन मैन टेक्नोलॉजी या तो वो पैराशूट, पैराशूट नहीं यूज, फिर आयरन मैन टेक्नोलॉजी यूज करनी पड़ेगी, ठीक है। और आयरन मैन की टेक्नोलॉजी यूज करे यहां पृथ्वी पर बैठे बैठे उस प्रोपल्सन सिस्टम को इतना एग्जैक्ट कैलकुलेट करना, है ना। क्यों प्रॉब्लम क्यों है? क्योंकि हम चांद पर हैं, सॉरी रोवर चा, वो लैंडर चांद पर है, हम पृथ्वी पर हैं। कम्युनिकेशन डिले होता है बीच में, सैटेलाइट्स के थ्रू कम्युनिकेशन होता है तो, ठीक है। और जब तक हमको पता चला कि हमको कितनी एक्यूरेसी ले आनी है, कितनी स्पीड कम करनी है, तब तक मामला हो जाएगा गड़बड़। वो जब तक सिग्नल भेजेगा यहां से हम कंट्रोल करेंगे, तब तक वहां हो चुका वो मामला गड़बड़। तुरंत रिस्पॉन्स करना है ना, अगर आप अगर गिरने वाले हो तो तुरंत हाथ लगाओ ना रोकने के लिए अपने आप को, थोड़ा भी डिले हुआ तो आप गिर चुके होगे। एग्जैक्टली यही प्रॉब्लम आती चांद पे सॉफ्ट लैंडिंग करने में, जबकि मार्स पे वहां हम यूज कर सकते हैं आराम से, वायुमंडल है, पैराशूट यूज कर सकते हैं लैंडिंग के लिए, प्यार से लैंड हो जाएगा, कोई इश्यू नहीं आने वाला, समझे? तो इसलिए चांद पे सॉफ्ट लैंडिंग करना मुश्किल है, ये टारगेट है, है ना, चैलेंज है एक्चुअली, ठीक। तो इसलिए तीन ही देश इस पे अभी सफल हो पाए हैं, अमेरिका, रशिया और चाइना, चौथे हम बनने वाले। लेकिन ये तीनों भी पता है तुम्हें ये तीनों भी देखो, पृथ्वी के चारों ओर जब चंद्रमा चक्कर लगाता है ऐसे करके, ठीक है, तो चंद्रमा का केवल 61% भाग ही हमें विजिबल होता है। हमने आज तक चंद्रमा के 39% भाग को देखा ही नहीं है। इसको हम बोलते हैं डार्क साइड, है ना, क्योंकि ये पृथ्वी है और ये चंद्रमा ऐसे घूम रहा है इस चारों ओर, तो जो इसके पीछे की सतह है ना चंद्रमा की, वो हम देख ही नहीं पाए, है ना, उसको हम बोलते हैं डार्क साइड। वो पृथ्वी की तरफ आती ही नहीं है, ठीक। इसलिए वहां पर क्या है वो भी तो जानना है हमको, सामने वाले तो सब जान ही रहे हैं, लोग बता ही रहे हैं, ठीक है। वहां पर क्या है वो भी जानना है हमको, और वहां पर लैंडिंग का प्रयास अभी तक किसी ने नहीं किया, किसी ने नहीं किया। हम पहले जो अटेम्प्ट किए फेल हुए chandrayaan 2 में, वो अपनी जगह है, है ना। पहली बार कूदे, पैर टूट गया लैंडर का, टूट गया, क्रैश हो गया वो वहीं पे, ठीक है। तो इसी बार लैंडर बनाया गया इस बार, और मजबूत टांग बनाई गई उसकी, ताकि क्रैश ना होने पाए इजीली वो। अभी दिखाऊंगा, सारी फोटोज हैं मेरे पास, सारा, सारा डिटेल लेकर के आऊं, चिंता ना करो तुम लोग, ठीक है, सारी डिटेल है मेरे पास। तो ये डार्क साइड जो है उसको एक्सप्लोर करने जा रहे हैं हम लोग। वहां पर क्या है चंद्रमा पे, वहां पर जो क्रेटर्स हैं, वहां पर जो उसका एटमॉस्फेयर है नीचे का, ठीक है, तो अक्सर चंद्रमा पे एटमॉस्फेयर तो है ही नहीं, ठीक है, लेकिन बाद में लेटर ऑन पाया गया कि नहीं चंद्रमा पर बहुत बहुत स्मॉल, बहुत एकदम उसकी सतह से सटा हुआ हल्का सा एक एटमॉस्फेयर आयंस है वहां पे, आयंस फॉर्म में, आयनाइज प्लाज्मा के फॉर्म में, ठीक है। वही सब स्टडी करने जा रहे हैं हम लोग कि क्यों है, क्या रीजन है, ठीक है। चंद्रमा को हम स्टडी करेंगे, हो सकता है वहां पे हमको कोई ऐसा रेयर अर्थ मेटल वगैरह मिल जाए, हो सकता है हमको सोना चांदी वगैरह कुछ मिल जाए, ठीक है, तो ऐसा भंडार मिल जाए जो इंडिया के लिए, सॉरी इंडिया क्या, हमारे लिए काफी महत्वपूर्ण हो, ठीक है, कुछ मेटल्स वगैरह मिल जाए, कुछ यूरेनियम वगैरह मिल जाए, कुछ मिल जाए, ठीक है, जो हमारे लिए महत्वपूर्ण है, उठा लाएंगे चंद्रमा से हम लोग। जब इतना जा सकते हैं तो आ भी तो सकते हैं ना यार, ठीक है। तो ऐसी कई चीजें खोजने जा रहे हैं हम लोग, चंद्रमा के बारे में पता लगाने जा रहे हैं, ठीक है। तो हम डार्क साइड को एक्सप्लोर करेंगे और चंद्रमा के साउथ पोल पे हम पहुंचने वाले हैं, और ऐसा करने वाले ना हम फर्स्ट कंट्री हैं, हमारे अलावा आज तक ऐसा किसी ने नहीं किया है। तो एक्चुअल में इंडिया फर्स्ट कंट्री होने वाला है। अगर, अगर क्यों, अगर जरूरत क्या है अगर लगाने की, हम ये करेंगे, ठीक है, लैंड करेंगे साउथ पोल पे, सक्सेसफुली लैंड करने वाले हैं, ठीक। और क्या करने वाले हैं, मून के सरफेस को ऑब्जर्व करने वाले, मैंने आपको बता ही दिया, ठीक है। तो सेकेंड वाले में भी जो दूसरा मिशन हुआ था chandrayaan 2 जो कि फेल हुआ था, ठीक है, उसमें भी हम लोग पता है यहां से सब कुछ सही सही पहुंच गए, हम लोग चंद्रमा के ऑर्बिट में एकदम सही सही पहुंच गए, लैंडर वहां से ऑर्बिट से निकल के चंद्रमा पे लैंड करने भी पहुंच गया, लेकिन बस कुछ किलोमीटर ऊपर ही एक सॉफ्टवेयर ग्लिच आ गया, सॉफ्टवेयर ठीक से काम नहीं किया, जिसकी वजह से हम लैंडर की स्पीड को कंट्रोल नहीं कर पाए, क्योंकि ऐसा तो भड़ से गिर जाएगा तो टूट ही जाएगा ना। स्पीड कंट्रोल, प्रोपल्सन सिस्टम को ऑन करना पड़ेगा, वो नहीं आयरन मैन तरह क्या करना पड़ेगा, नीचे की ओर जब निकलेगा तो संवेग संरक्षण सिद्धांत से हम ऊपर की ओर पुश मिलेगा और हमारी स्पीड कम हो जाएगी, है ना, वो करना पड़ेगा ना वो सब, ठीक है, वो हम नहीं कर पाए, जिसकी वजह से वो जाकर के क्रैश हो गया वहां पे, ठीक। बाद में सैटेलाइट इमेजेस से पता भी चला, नासा ने कंफर्म किया कि हाँ यहाँ पे ये क्रैश हुआ है उस जगह पे, ठीक है। तो ये सारी समस्या है, ठीक। और दूसरी समस्या पता है क्या आती है, क्योंकि वहां पर पानी वानी तो है नहीं मून पे उतना, थोड़ा बहुत कुछ लक्षण मिले हैं हल्के फुल्के, है ना, लेकिन तो सरफेस ड्राई है, तो जब प्रोपल्सन सिस्टम वहां वर्क करता है, नीचे तेजी से जब वो गैसेस को फेंकता है तो धूल मिट्टी पूरी उड़ती उड़ती है और जाकर पूरे सेंसर्स वगैरह सब बैठ बैठ जाती है, ठीक है, पूरा धूल धूल में हो जाता है, ठीक से कैमरे में भी कुछ नहीं दिखता है। ये सारी चीजें पता है बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करती है सॉफ्ट लैंडिंग करने के लिए, बड़ी समस्या वाली बात है ना सॉफ्ट लैंडिंग, ठीक। तो ये मेन ऑब्जेक्टिव है chandrayaan 3 के, जिसको हम अचीव करना चाहते हैं। ये वो रॉकेट है जिसका नाम है L M, L V M three, ठीक है, लॉन्च व्हीकल मार्क 3, ठीक। ये रॉकेट यूज किया जा रहा है हमारे chandrayaan को चंद्रमा पर पहुंचाने के लिए, ठीक है। बहुत ही विश्वसनीय है ये, ठीक है, बहुत सारे मिशंस में इसने बहुत ही सक्सेसफुली काम किया है, ठीक। और इसी को chandrayaan 3 के लिए भी यूज किया जा रहा है। इसके कुछ पार्ट्स मैं आपको बताना चाहूंगा, बहुत मजेदार है, सुनिएगा, अच्छी यहाँ पे आपको जानकारी मिलेगी। physics देखो, मेरा भी जो भी एम है मैं इसको physics के नजरिए से एक्सप्लेन करना चाह रहा हूँ, ठीक है, आसान भाषा में, ताकि जो physics नहीं जानता उसको भी समझ में आए कैसे काम कर रहा है। आयरन मैन तो सब समझ गए होंगे, सब देखे होंगे, मेरे को पता है, ठीक है। तो यहां पर देखिए ये एक रॉकेट है, इसमें क्या क्या चीजें पहले बता दूं। यहां पर देखो ये जो दो साइड में लगे हुए हैं ना, एक ये वाला और एक ये वाला, ठीक है, ये S two hundred solid rocket boosters इसमें लगे। अब ये ये क्या चीज है sir, solid rocket booster? Diwali के पटाखे जलाए हो, उसमें एक रॉकेट आता है, उड़ाए हो कभी? खतरनाक होता है, बचपन में हम लोग उड़ाए हैं, अब तो नहीं उड़ाते, बचपन में उड़ाए। तो रॉकेट में जैसी आग लगती क्या होता है, सट से भागता है, कितना तेज भागता है, देखा उसको, कितनी स्पीड में जाता है वो, लेकिन बहुत ज्यादा दूर तक नहीं जा सकता है। क्यों? सॉलिड फ्यूल होता है, है ना, बहुत हैवी होता है। चंद्रमा तक जाने के लिए सोचो केवल कितना, अभी तुमको पता शायद ये, अ, साठ सत्तर किलोमीटर की ऊंचाई तक जाकर के इसका काम खत्म, इसका फ्यूल खत्म हो जाता है, है ना। इसका काम, इसको इनिशियल थ्रस्ट देना इसका काम, जैसे हम गाड़ी उठाते पहले गियर पर उठाते हैं, नहीं एकदम वही कॉन्सेप्ट है, गाड़ी हमेशा पहले गियर पर उठाई जाती है, फिर दूसरा गियर तीसरा गियर लगा लिया जाता है। तो ये पहला गियर है, पता है, क्योंकि म-, पहला गियर में क्या तो बहुत पावर होती है। एक बार गाड़ी मूव करना स्टार्ट कर दी फिर तो बस गाड़ी को मूव ही कराना है, है ना, जड़त्व, ठीक है। पहले तो रखा है रॉकेट, उसको पहले किस तरह हिलाना है, तो उसके लिए बहुत ज्यादा पावर की रिक्वायरमेंट होती है। और इतने ज्यादा पावर को फुलफिल करने के लिए हमें ऐसा फ्यूल चाहिए है जिसमें बहुत पावर हो।
है ना। तो इनिशियल थ्रस्ट देने के लिए हम लोग रॉकेट वाले पटाखे जो होते हैं ना, उसके, उसमें जो सॉलिड फ्यूल यूज होते हैं, ठीक उसी तरह के सॉलिड फ्यूल यूज करके यहाँ दो बगल बगल दिवाली रॉकेट लगा देते हैं हम लोग, ये दोनों, ठीक है, ये दोनों दिवाली वाले रॉकेट्स हैं, ठीक है। इसको लगा करके और यहां से हम लोग इसको उड़ाते हैं, ठीक। ये दोनों इनिशियल में स्टार्ट होते हैं पहले, जब ये दोनों स्टार्ट होते हैं तो रॉकेट उड़ना शुरू करता है, ठीक है। आगे कहानी इसके बाद स्लाइड समझाता हूं मैं, लेकिन शुरुआत यहीं से होती है। फिर लिक्विड इंजन, ये बीच वाला लिक्विड इंजन होता है जो कि विकास इंजन है, ठीक है। ये विकास इंजन बहुत महत्वपूर्ण है और बहुत ही ज्यादा विश्वसनीय है। इसकी टेक्नोलॉजी जो थी हमारे देश में लाई थी, रशिया से लाए थे हम लोग इसकी टेक्नोलॉजी। अमेरिका ना बीच में बहुत परेशान कर रहा था कि ये इंडिया को मिलने ना पाए टेक्नोलॉजी, अमेरिका ने सारे साम दाम दंड भेद लगा दी उसने, ठीक है, कि मिलने ना पाए, लेकिन रशिया ने दिया ये टेक्नोलॉजी इंडिया को। और इसमें एक साइंटिस्ट हमारे का नंबी नारायणन, शायद आप लोगों नाम सुना होगा, उनके ऊपर एक मूवी बनी थी रॉकेटरी द नंबी इफेक्ट, है ना, उनमें उनका बहुत बड़ा रोल था, ठीक है। और बाद में उनके खिलाफ इस तरह से फॉल्स केसेस, स्पाई केसेस लगा करके उनको आ, जेल भेजा गया, जिसमें बहुत सी विदेशी शक्तियों का हाथ ऐसा कहा जाता है, ताकि इंडिया स्पेस में बहुत आगे ना बढ़ पाए, हमसे कॉम्पीट ना कर पाए। इसलिए उसका फिर तरीका क्या हो सकता है, किसी तरह से इनकी टीम को तोड़ो, कौन काम कर रहा है। तो इन्होंने इनको फंसाया और ऐसे सबूत वगैरह मिल रहे थे कि इंडिया को मजबूरी में मानना पड़ा चीज़ों को और उनको जेल हुई। बहुत दिनों बाद चीज़ें जब जैसे जैसे केस चलता रहा, जैसे जैसे इंक्वायरी होती रही, तो समझ में आया कि ये सारा फेक केस बनाया गया उनके खिलाफ, और अभी भी उनको एक पद्म पुरस्कार से भी नवाजा गया है, ठीक है, जो कि बहुत गर्व की बात है हमारे। देखिए उनके बारे में फिर कभी शायद आप लोग कहेंगे कमेंट बॉक्स में, कौन कोई वीडियो बना दूंगा मैं उनके बारे में भी, ठीक है। फिलहाल तो ये पहला तो ये सॉलिड वाला जलता है, ठीक है। इसके बाद सेकंड स्टेज में ये टूट के अलग हो जाता है, उससे मतलब इनको अलग कर दिया जाता है निकाल करके, कैसे अभी दिखाऊं आप कैसा अलग किया जाता है, ठीक है। उसके बाद फिर ये वाला जो है ये मेन लिक्विड फ्यूल होता है, फिर ये इसको आगे अंतरिक्ष में लेकर के जाता है, ठीक है। फिर यहां से यहां तक नहीं बल्कि यहीं तक होता है, फिर ये यहां से टूटता है और आगे जाता है। मेन हमारा जो चंद्रमा पे जो उतरना है, है ना, लैंडर, वो ये ऊपर वाले पार्ट पे रखा हुआ है, यहां रखा हुआ है, है ना, यहां रखा गया है इसको, ठीक। ये इसलिए सबसे ऊपर रखा गया कि नीचे से जैसे जैसे काम होता जाए इन सबको हम तोड़ तोड़ के अलग करते जाएंगे। अभी दिखाता हूं मैं आपको, ताकि हल्का हो जाए। जब हल्का हो जाएगा तो कम फोर्स में भी आगे जाएगा। फिर आगे हमारी क्रायोजेनिक इंजन होता है यहां से यहां तक, और ये क्रायोजेनिक इंजन जो है सी ट्वेंटी फाइव क्रायोजेनिक स्टेज, ठीक है, ये आगे लेके जाता है। कैसे अभी दिखाता हूं मैं आपको, ठीक है। ये अंदर रखा हुआ है हमारा, ये जाएगा चंद्रमा तक, ठीक है, इसी में रखा जाता है, ऊपर कवच लगा दिया जाता है। इस कवच को इसलिए लगाया जाता है क्योंकि हमारे वायुमंडल में जब ये रॉकेट आगे बढ़ेगा तो आगे से इतना फोर्स आएगा, इतना घर्षण आएगा हवा का कि इतना गर्म होगा कि अगर इस कवच को ना लगाया जाए तो इसके सारे सेंसर्स उस हीट से ही खराब हो जाएंगे। इतनी स्पीड में जब वो चीज रगड़ेगी हवा के साथ, है ना, तो इतना ज्यादा हीट प्रोड्यूस होगी कि उस हीट से इसके सेंसर्स और ये खुद भी खराब हो जाएगा, इसलिए इसके ऊपर एक कवच लगा दिया जाता है। अभी तो ये एक मोटी मोटा एक्सप्लेनेशन था, आइए इसको हम डिटेल में समझते हैं। ठीक है, आगे मैं आपको इसको डिटेल में समझाता हूं कि कैसे वर्क कैसे करता है। ठीक, देखिए यहां पे ये आपको लिखा हुआ है सारी स्टेजेस, कौन कब शुरू होता है। पहले twenty, zero point two four kilometre जहां पे ये रखा हुआ है, ठीक है, और इस इनिशियल वेलोसिटी से वो स्टार्ट किया जाता है, रॉकेट यहां से स्टार्ट होता है। ठीक है, स्टार्ट होने के बाद आप देखिए यहां पे एल वन वन जीरो का इग्निशन होता है एक सौ आठ किलोमीटर की, सॉरी एक सौ आठ सेकंड के बाद, और 44 किलोमीटर की ऊंचाई पर। जब ये 44 किलोमीटर की ऊंचाई पर पहुंचता है, कितना, 44 किलोमीटर अप्रोक्सीमेटली, ठीक है, ऊंचाई पर जब पहुंचता है ये रॉकेट, तब ये जो विकास इंजन है, जो लिक्विड इंजन है, ये लिक्विड एल मतलब ये लिक्विड इंजन है, है ना, इसके अंदर लिक्विड भरा होता है, जैसे हमारा गाड़ी चलती है ना लिक्विड इंजन से, लिक्विड, अ, अ, फ्यूल से, वैसे भी लिक्विड चलता है ये, ठीक है, ये लिक्विड फ्यूल से चलता है। इसको हम कब स्टार्ट करते हैं, 44 किलोमीटर ऊपर। 44 किलोमीटर तक कौन काम करता है, 44 किलोमीटर तक आपके ये दोनों जो बगल वाले इंजन है ना, ये काम करते हैं, जो कि सॉलिड फ्यूल, दिवाली के पटाखे वाले फ्यूल पे चलते हैं ये, ठीक है। यहां पर जाके इस इंजन को स्टार्ट करते हैं, और जब इंजन स्टार्ट हो जाता है तो हम क्या करते हैं, एस टू हंड्रेड, ठीक है, इसको हम सेपरेट कर देते हैं 62 किलोमीटर की ऊंचाई पर। इस इंजन को यहां स्टार्ट करते हैं फुल्ली, जब इंजन स्टार्ट होकर काम करने लगा, कभी देखो अब मैं काम कर लूंगा, अब इंजन क्या बोलता है, आगे काम मैं देख लूंगा, अब तुम दोनों जा सकते हो। तो ये दोनों क्या करते हैं, सेपरेट होकर के अलग। अभी मैं लास्ट में आपको इसकी वीडियो दिखाऊंगा, है ना, इसरो की वेबसाइट पे पड़ी हुई है, कैसे ये अलग होते हैं दोनों। ये यहाँ पे एक कैमरा लगाया गया है और उससे रिकॉर्ड किया गया है। ये वीडियो आप लोगों ने नहीं देखी होगी नेट पे, बहुत मजा आई जिसको देखने में, ठीक है। और ये वाला सेपरेशन का वीडियो भी पड़ा हुआ है, ये कैसे यहाँ पे अलग होता है, वो कैमरा यहीं पे लगा हुआ था और इसको सेपरेट होते हुए दिखाता है। बहुत बहुत खूबसूरत लगा देख करके उस वीडियो को, मैं आपको अभी दिखाता हूँ, ठीक है। तो ये दोनों सेपरेट हो जाते हैं, कितनी हाइट पे, 62 किलोमीटर की ऊंचाई पर जाकर के हम ये दोनों सॉलिड फ्यूल वाले इंजन को हम अलग कर देते हैं, सब इंजन ही है, ठीक है। उसके बाद आगे एल वन वन ज़ीरो यानी जो विकास इंजन है वो बर्न कर रहा है और आगे इंजन को ये लेकर के जा रहा है, ठीक है, यहाँ आगे लेकर के जा रहा है। फिर जब हम लोग पहुँचते हैं 114 किलोमीटर ऊंचाई पर, क्योंकि हम जानते हैं कि पृथ्वी का जो वायुमंडल होता है वो लगभग लगभग 100 किलोमीटर की ऊंचाई तक होता है, आप जानते हो, है ना। उसके बाद वायुमंडल की डेंसिटी बहुत कम हो जाती है और लगभग लगभग खत्म होती जाती है। तो जब हम वायुमंडल से बाहर निकल जाते हैं तब हमें इस कवच की कोई जरूरत नहीं होती है जो आगे इसको ढक के रखा हुआ है, क्योंकि कवच केवल हमारे वायुमंडल से सुरक्षा देने के लिए था बस, और बहुत हैवी मेटल का कवच होता है वो, ठीक है, इसीलिए उसको हटा दिया जाता है ताकि इंजन और हल्का हो जाए, है ना, और मोमेंटम गेन कर सके और तेजी से आगे बढ़ सके, ठीक है। वायुमंडल के बाहर निकलने के बाद इसको हम सेपरेट कर देते हैं, पीएलएफ सेपरेशन स्टेज होती है, ठीक है। और इसको सेपरेट करने के बाद आप देखिए जब ये पहुँचता है 175 किलोमीटर की ऊंचाई पर, मतलब पृथ्वी के वायुमंडल से पूरी तरह बाहर निकल चुका है, 175 किलोमीटर की ऊंचाई पर जब पहुँचता है, ठीक है, तब क्या होता है, तब इस इंजन के सेपरेट होने की बारी होती है, जो लिक्विड प्रोपल्शन इंजन होता है, ठीक है, यानी जो लिक्विड फ्यूल्स चलता है, इसको भी हम अलग कर देते हैं, ठीक है। देखो तीन तरह के इंजन इसमें होते हैं, ठीक है, पहला इंजन ये सॉलिड वाला, दूसरा लिक्विड वाला, तीसरा इंजन अभी भी रॉकेट के साथ लगा हुआ है, ठीक है, जो मैंने आपको पिछली स्लाइड पर दिखाया था सबसे ऊपर का पार्ट, ये होता है क्रायोजेनिक इंजन। क्रायोजेनिक इंजन जो होता है ना, ये हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को एज अ फ्यूल यूज करते हैं। खैर फ्यूल तो हाइड्रोजन ही होती है, लेकिन कंप्रेस करके बहुत ही लो टेम्परेचर पर इसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को रखते हैं, और बहुत हल्की होती है हाइड्रोजन, और जानते हो हाइड्रोजन ऑक्सीजन की जो रिएक्शन होती है उससे बहुत ढेर सारी ऊष्मा निकल, बहुत एनर्जी बहुत निकलती है, ठीक है। तो इस एनर्जी का यूज करते हैं हम आगे इसको ले जाने के लिए। क्रायोजेनिक इंजन जो है वो भी इंडिया के पास अपना खुद का है, ये भी बहुत बड़ी उपलब्धि है इंडिया की, सभी देशों के पास नहीं है क्रायोजेनिक, ठीक है। इसीलिए अपना सैटेलाइट भेजने तक तो ठीक है, ठीक है, यहाँ तक अपना सैटेलाइट हम भेज देंगे, यहाँ तक आते आते अपने सैटेलाइट को हम भेज देंगे, अलग कर देंगे, लेकिन आगे जब हमें स्पेस में आगे जाना होता है तो इसके लिए फिर क्रायोजेनिक इंजन की हमें रिक्वायरमेंट होती है, जो हमें दूसरे ग्रह पे जाना है, हमें चंद्रमा पे जाना है, ठीक है। तो क्रायोजेनिक इंजन को यहाँ पर लगाया जाता है और आगे यहाँ पे क्रायोजेनिक इंजन स्टार्ट होता है और वो आगे लेकर के जाता है इस पूरे chandrayaan को, ठीक है। तो क्रायोजेनिक इंजन सी ट्वेंटी फाइव ये देखिए आप स्टार्ट होता है एक सौ छिहत्तर, मतलब जब ये अलग हो जाता है, क्योंकि यहीं से इसको, इसको पहले स्टार्ट इसलिए नहीं किया गया, इसको पहले स्टार्ट कर दिया क्योंकि इसका नोजल अलग है, इन दोनों का नोजल अलग था, तो इन दोनों को लगे होने से इसको कोई डिस्टर्बेंस नहीं थी, ये स्टार्ट हो गया, है ना। उसके बाद इनको सेपरेट किया गया। लेकिन अगर आप ध्यान से देखिए तो इसका नोजल जो है इसके ठीक, सॉरी यहाँ पे बाय मिस्टेक, अगर आप ध्यान से देखिए तो इसका नोजल जो है इसके ठीक ऊपर था, तो ये थ्रस्ट जो फेंकेगा उसके अंदर ही फेंक देगा ना, डिस्टर्ब हो जाएगा पूरा सिस्टम। तो पहले इसको अलग किया गया, जब ये अलग हो गया तो उसके जस्ट बाद फिर इसको स्टार्ट किया गया और इसका थ्रस्ट पीछे निकलेगा तो ये आगे बढ़ेगा। आगे इसको मून तक कौन लेकर के जाएगा? हमारा क्रायोजेनिक इंजन लेकर के जाएगा। ठीक है, यहां पर देखिए 174 किलोमीटर की ऊंचाई तक हम इस इंजन क्या कर देते हैं, सेट ऑफ कर देते हैं, और एक सौ उनहत्तर तक किलोमीटर की ऊंचाई पर जाकर के फिर इसको हम सेपरेट कर देते हैं। 169 किलोमीटर की ऊंचाई तक हम इसको सेपरेट कर देते हैं। ठीक है, अब इसके बाद जो आगे बढ़ रहा है छोटा जो आपको मॉड्यूल दिखाई दे रहा है, ये मॉड्यूल कौन सा आपको पता है? ये मॉड्यूल आपका है, जरा भाई कहां गया, ये वाला मॉड्यूल है, इसको बोलते हैं प्रोपल्शन मॉड्यूल। ठीक है, क्रायोजेनिक इंजन से सेपरेट होने के बाद उसको इतना जब स्पीड मिल जाती है कि वो मून तक जा सके, ठीक है, तब ये प्रोपल्शन मॉड्यूल हम लोग इसमें देखो ये नीचे प्रोपल्शन मॉड्यूल लगा हुआ है और ये जो ऊपर है ये आपका यहां तक ये लैंडर है, है ना, ये लैंडर है और नीचे प्रोपल्शन मॉड्यूल है। तो प्रोपल्शन मॉड्यूल जो है वो क्या करता है, वो ले करके जाता है इस पूरे सिस्टम को चंद्रमा की ऑर्बिट तक। कहां ले जाता है? चंद्रमा की ऑर्बिट तक। ठीक है, अगर कुछ और चीज बताता हूं आपको मैं। ठीक है, इसमें प्रोपल्शन मॉड्यूल में एक और यहां पर हम एक सेंसर लगा के रखते हैं, ठीक है, जो कि हमारे अर्थ से जो, अ, स्पेक्ट्रोमेट्री, जो स्पेक्ट्रल वहां से निकल रहे हैं, मतलब कुल मिला के जो लाइट रिफ्लेक्ट होके वापस जा रही है, ठीक है, इसको मेजर करके इससे हम लोग अर्थ की प्रॉपर्टीज के बारे में हम, अ, क्या करेंगे, डेटा कलेक्ट करेंगे। ठीक है, तो इसमें ये एक्स्ट्रा चीज है जो ना भी होती तो भी कोई दिक्कत नहीं थी, ये बस लगा दिया गया उसमें। ठीक है, क्यों आगे आपको बताऊंगा मैं, अभी बताऊंगा आपको आगे। ठीक है, तो ये पूरा ले करके जाता है लैंडर को, प्रोपल्शन मॉड्यूल पूरा लैंडर को लेके जाता है कहां तक, चंद्रमा तक। ठीक है, अब देखिए ध्यान से देखिए, यहां पे ये पृथ्वी से निकल करके चंद्रमा की कक्षा तक पहुंच गया। यहां छोड़ा था, कौन छोड़ा था यहां पे इसने, यहां पे जो क्रायोजेनिक इंजन था सी ट्वेंटी फाइव, उसने इसको छोड़ा और उसके बाद ये पहुंच गया चंद्रमा, पृथ्वी से निकल करके पहुंच गया चंद्रमा की कक्षा पे। ठीक है, लेकिन निकलने से पहले ये अपने पृथ्वी की चक्कर लगाता है और धीरे-धीरे अपनी स्पीड को बढ़ाता जाता है और उसके बाद फिर ये इसकी ओर चल देता है, चंद्रमा की ओर। अब चंद्रमा पर जाकर क्या करेगा, ये अपनी स्पीड पर चंद्रमा कक्षा में आएगा, फिर अपनी स्पीड धीरे स्लो करेगा। जैसे स्पीड स्लो करता जाएगा इसकी ऑर्बिट छोटी होती जाएगी, छोटी होती जाएगी, और हंड्रेड जब ये हंड्रेड किलोमीटर की ऑर्बिट तक पहुंच जाएगा, सौ किलोमीटर तक, उसके बाद वहां से पहले स्पीड छोटी करते, स्पीड कम करके ये अपनी ऑर्बिट छोटा करते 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 सौ किलोमीटर की रेडियस तक पहुंच जाएगा और उसके बाद फिर ये घूम करके जाकर चंद्रमा पे लैंड करेगा। बात समझ में आई?
ठीक है, कितना आसान है ना, तुम भी भेज सकते हो अपना स्पेस में रॉकेट। ठीक है, बाकी मैंने बता ही दिया, ये वही मॉड्यूल था जो वहां गया है। ठीक, अब ये मॉड्यूल जाएगा और जा करके, अरे फिर मैंने गलत बटन दबा दिया, क्या कर रहे हो सर, कौन सा था, ये वाला था, यही वाला था। ठीक है, वहां जाएगा और वहां जाने के बाद चंद्रमा पे ये पूरा मॉड्यूल ये लैंड करेगा। और कैसी लैंडिंग करेगा, सॉफ्ट लैंडिंग करेगा, है ना, प्यार से जाके आयरन मैन तरह उतरेगा, बैठ जाएगा, खड़ा हो जाएगा। ठीक है, और उसके बाद यहां से ये दरवाजा खुलेगा और इस दरवाजे को खुलने के बाद बढ़िया ऐसे रैंप वॉक करते हुए ये रोवर है, है ना, दिख रहा है, पहिए हुए लगे हुए हैं, देखो ये इसको ऐसा डिजाइन किया गया है ताकि उबड़ खाबड़ कैसी जमीन आराम चल सके। और ये सोलर पैनल लगाया गया है ताकि इस रोवर को इससे एनर्जी मिल सके। और साथ में इसमें बहुत सारे सेंसर्स लगे हुए हैं, जो कि अगली साइड में सेंसर कौन कौन सा लगा हुआ है। यहां से ये रोवर उतरेगा और उतरने के बाद ये चंद्रमा पे कैट वॉक करेगा, ठीक है, रोवर वॉक करेगा, ठीक है। तो चंद्रमा पर जाकर के ये घूमे टहलेगा, ठीक, लैंडर जहां उतरा है वहीं पर रहेगा और अपने आसपास की जमीन का एनालिसिस करेगा। रोवर घूम घूम के जगह जगह जाएगा और वहां से इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके इसको भेजेगा और ये फिर पृथ्वी पर वो सारी इंफॉर्मेशन को भेजेगा, ठीक है। और एक कमाल की बात यह है कि वो, ये देखो आप ध्यान से देखिए, अगर इस मॉड्यूल को देखिए, आप ध्यान से देखिए इस मॉड्यूल को, ठीक है, ध्यान से देखिए, और इस मॉड्यूल ध्यान से देखिए, तो केवल ऊपर वाला पार्ट ही ये उतरा है चंद्रमा पे, केवल ऊपर वाला पार्ट। जो नीचे वाला पार्ट है ना, ये एज अ ऑर्बिटर चंद्रमा का चक्कर लगाएगा, ठीक है। और ये क्या करेगा, ये कम्युनिकेशन सैटेलाइट की तरह वर्क करेगा, ठीक है, क्योंकि अगर किसी तरह से पृथ्वी और लैंडर के बीच कम्युनिकेशन ना हो पाया तो ये क्या करेगा, ये लैंडर के साथ कम्युनिकेट करेगा। कम्युनिकेट करना मतलब समझ रहे हो, बातचीत, सिग्नल ट्रांसफर करना, जैसे मैं तुमसे कम्युनिकेट कर रहा हूं, सिग्नल ट्रांसफर करेगा। ये लैंडर इसको भेजेगा और ये पृथ्वी को भेज देगा, है ना। अगर किसी ऐसी पोजीशन में कम्युनिकेशन टूटता है लैंडर और पृथ्वी के बीच में, पृथ्वी मतलब इसरो के बीच में, अपने साइंटिस्ट के बीच में, ठीक है, तो ये एक तरह का इनके बीच कम्युनिकेशन का ब्रिज बनाने का काम करेगा। बात समझ में आई? ठीक है, है ना मजेदार चीज। अब इसमें कौन कौन से सेंसर्स लगे हुए हैं वो भी देख लीजिए आप, ठीक। सबसे पहले एक रंभा एलपी सेंसर लगा हुआ है, ठीक। ये क्या करेगा, ये सब रोवर में लगे हुए हैं। ये क्या मेजर करेगा, ये मेजर करेगा आयंस इलेक्ट्रॉन्स की डेंसिटी जो है उसके सरफेस के नियर पे, मतलब आ, मैंने कहा ना कि चंद्रमा के सरफेस के पास प्लाज्मा के रूप में, आयंस के रूप में छोटा सा एक एटमॉस्फेयर कह सकते हैं आप, वो है, ठीक है। और उसी की डेंसिटी को मेजर करने के लिए ये रंभा एलपी, ठीक है, एक सेंसर है जिसको हम भेज रहे हैं, ठीक, ये चार्ज की डेंसिटी को मेजर करने वाला है वहाँ, ठीक। दूसरा, चंद्र सरफेस थर्मोफिजिकल एक्सपेरिमेंट करने के लिए एक और सेंसर लगा हुआ है जो कि उसके टेम्परेचर वगैरह को मेजर करेगा और इसकी थर्मल प्रॉपर्टीज की जांच करेगा। ये रोवर में लगे हुए हैं सारे, ठीक है। ये I L S, sorry ये लोअर नहीं, ये लैंडर में लगे हुए हैं, गलत बोल गया मैं, ये सारे लैंडर में लगे हुए हैं। किसमें लगे हुए हैं? ये तीनों लैंडर में लगे हुए हैं, ठीक है। रोवर में ये लगे हुए हैं, ठीक। तो ये भी लैंडर में है जो उतरा है बड़ा सा डब्बा, उसमें लगा है ये भी, ये भी और ये भी I L S है, ठीक है। ये क्या करेगा? सिस्मिक एक्टिविटी को ये मेजर करेगा कि जो भी उसके क्रस्ट में, उसके मेंटल में जो भी एक्टिविटीज हो रही हैं, यानी कि जैसे कोई भूकंप वगैरह आ रहा है, ठीक है, तो ये उसको मेजर करेगा, ठीक है। हमारे चंद्रमा भूकंप आते हैं भाई, ठीक, मतलब आते नहीं पता नहीं, तो वही मेजर करने भेजा गया है, कोई भूकंप वगैरह आ रहा है कि नहीं आ रहा है यहाँ पे अंदर, ऐसा नहीं अंदर इसके भी क्रस्ट वगैरह है, वहां से लावा वो निकले, ठीक है, पृथ्वी की तरह वहां भी सिस्टम हो, ठीक। तो ये वो भी मेजर करने का काम करेगा ये सिस्मिक एक्टिविटी मतलब भूकंप वगैरह, ठीक है। उसके बाद रोवर जो घूम रहा है लेके उसके पेलोड्स के, पेलोड्स मतलब जो भी उस पर लादा गया है सेंसर के फॉर्म में, ठीक है, उसमें क्या क्या, उसमें एक APXS alpha particle x-ray spectrometer, ये क्या काम करेगा, ये वहां उसके केमिकल कंपोजिशन को देखेगा कि उसकी जो सॉइल है, ठीक है, जो भी चंद्रमा की, उसका केमिकल कंपोजिशन क्या है, वो कैसे बना हुआ है, ठीक है। दूसरा सेंसर LIBS है, लेजर इंड्यूस्ड ब्रेकडाउन स्पेक्ट्रोस्कोप, ये क्या करेगा, ये वहां मेटल्स को खोजेगा, क्या मैग्नीशियम, एल्युमिनियम, सिलिकम, सिलिकॉन, ये सारे कोई मेटल वगैरह वहां पे अवेलेबल हैं क्या चंद्रमा की सतह, वहां भी हम पहुंचे तो अपने काम की चीज खोज रहे हैं, इसीलिए इतना पैसा खर्चा किए हैं, क्यों खर्चा किए हैं, ठीक है। फिर एक शेप है, ये प्रोपल्शन मॉड्यूल जो मैंने कहा ना कि चंद्रमा का जो चक्कर लगा रहा है आधा निकल करके, ठीक है, क्या करता है, आधा अलग हो जाता है चंद्रमा से, ओ चंद्रमा से कह रहा हूं, प्रोपल्शन मॉड्यूल और लैंडर दोनों से साथ में थे, ठीक है, तो केवल लैंडर जाके चंद्रमा पर कूदेगा, जो प्रोपल्शन मॉड्यूल है वो वहीं चक्कर लगाएगा। तो उसमें दो चीजें, एक कम्युनिकेशन में भी हेल्प करेगा और दूसरी उसमें एक सेंसर लगा हुआ है शेप, क्या है, स्पेक्ट्रोपोलरीमेट्री ऑफ, मैं वहां पढ़ रहा था ना उस समय, हैबिटेट प्लेनेट अर्थ, तो ये क्या करेगा, ये स्पेक्ट्रोमेट्री करेगा हैबिटेट प्लेनेट यानी अर्थ की, ठीक है, और इसके बारे में जानकारियां जुटाएगा, ठीक। इतनी चीजें हैं।
ये कुछ फोटोज हैं जो chandrayaan 3 मिशन की, कैसे लॉन्च हुआ है। और ये आपका लैंडर, देखो ये प्रोपल्शन मॉड्यूल है और ये लैंडर है, है ना। ये इतना बड़ा सा L M V three rocket, यही वो विकास इंजन एक्चुअल में, केवल पूरा रॉकेट, ये विकास इंजन है केवल, है ना। तो मैंने आपको दिखाया था जो लिक्विड इंजन था, स्टेज सेकंड में जो बर्न हुआ था, ठीक है, ये वो था। और बाकी वही फोटोज हैं। ये नंबी नारायण जी हैं, इस विकास इंजन की टेक्नोलॉजी इंडिया ले आने में रशिया से काफ़ी इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है, ठीक है। और इसके बाद ये खत्म हो जाता है। लेकिन एक चीज मैं आपको दिखाना चाहूंगा जो कि मुझे बहुत अच्छी लगी थी देख करके। इसमें नेट चलेगा भाई? चला देना नेट, लगा तो है, मॉडर्न तो लगा हुआ है। मैं आपको दिखाता हूँ, बहुत मजेदार वीडियो लगा था मेरे को, ठीक है। इस पे इसरो की वेबसाइट, ये सारी इंफॉर्मेशन मैं कहाँ से लेके आया हूँ, तो मैंने जो भी स्लाइड्स ली हैं, मैंने इसरो की वेबसाइट पे जो पीडीएफ पड़ी थी, सिर्फ मैंने इस, उसका स्क्रीनशॉट ले लिया है, ठीक है, ताकि exact same to same information मैं आपको वैसे का वैसे दिखा सकूं, ठीक है। अपने से लिखने में कुछ थोड़ा बहुत मिस्टेक हो सकता है, इसलिए मैंने उठा करके पूरा वहीं से पूरा टिप दिया, जिसको हम कहेंगे खुल जा सिम गैलरी। और गैलरी में है एक छोटा सा, कहाँ गया, ऑन बोर्ड वीडियो। ये बड़ी सी ऑन बोर्ड मतलब ये जो रॉकेट पे जो कैमरा लगा था ना, ये उसका वीडियो है। बड़ा मजेदार वीडियो है, दिखाता हूं आपको। मुझे तो पर्सनली बहुत अच्छा लगा था, आप बताइएगा आपको कैसा लगा और ये इंफॉर्मेशन कैसी लगी जान करके इन सारी चीज़ों के बारे में, ठीक है, ये भी बताइएगा। इतनी मेहनत की मैंने, इसलिए मैं थोड़ा सा लेट बनाया, आराम से मैंने कहा फुर्सत में बनाते हैं, लेकिन एक अच्छा वीडियो बनाते हैं जिसमें पूरी इंफॉर्मेशन हो, कोई छूटने ना पाए, ठीक। खुल जा भाई, क्या कर रही है, बेइज्जती कराएगा क्या मेरी? इतनी तारीफ कर दी मैंने, तो मेरी बेइज्जती कराओ तुम अब। हम्म, तुरंत खुल गया, बहुत बदतमीज आदमी है। ऑन बोर्ड वीडियो ये चाहिए मेरे को, ये देखो मैं दिखाता हूँ, मेरे को बड़ा मजा आया था इसको देख करके। चल जा सिम सिम, चल गया, देखा। अच्छा ये कोड आज भी काम करता, मुझे लगा अली बाबा के साथ चला गया कोड। चल जा यार, क्यों परेशान कर रहा है मेरे को, टूट गया ये बताओ, ऐसे कैसे, मैं चला कर रहूंगा आज। डिडिंग डिडिंग, चल जा भाई, ओ माय गॉड, ये वीडियो यहाँ से कैसे हट गया, ऐसे होना चाहिए था। कोई बात नहीं, मिलेगा तो मैं लास्ट में लगा दूंगा इस वीडियो को, ठीक है। तो चलिए फिर, आई थिंक आपको ये इन्फॉर्मेशन काफ़ी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं हम फिर कभी एक ऐसा ही कुछ और इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके। अगर आपको ये पसंद आ रहा है तो मेरे पास बहुत से टॉपिक्स हैं वीडियो बनाने के लिए, आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, ठीक है, मैं वीडियो ज़रूर बनाऊंगा, ठीक। चलिए मिलते हैं फिर, बाय बाय।